पहले तो समस्या का मुख्य कारण ये है कि नक्सल नक्सलवादी का प्रॉब्लम ये है जल जंगल जमीन और दारू। ये चार चीज़ें। ये चार चीज़ पे जो ही उनको खतरा नजर आता है वो विद्रोह करते हैं और करते रहे हैं। तो महुआ बिहार के झारखंड के परिप्रेक्ष्य में महुआ नहीं तो बाकी लोग के जैसे छत्तीसगढ़ में दारू कहिए। समस्या कहाँ है? समस्या ये है कि ये सब इलीगल एक्टिविटी करते हैं काम करते हैं जंगल का जितना एसेट है उसको गलत तरीके से बेचते हैं एक्सटॉर्शन करते हैं ड्रग्स ट्रैफिकिंग करते हैं और थ्रेटन करते हैं और लोगों को ब्लैकमेल करते हैं। ये सब इनका सोर्स ऑफ फंडिंग है। हम लोग कहाँ लैप्स किए हैं? हम लोग लैप्स किए हम कहाँ चूक हुई है? चूक ये हुई कि ये जंगल में छुपे रहते हैं। जिस तरह का इक्विपमेंट प्रोफाइल सीआरपीएफ या सेंट्रल मिलिट्री पैरामिलिट्री फोर्सेस को होना चाहिए वो पूरी तरह से मेरा ख्याल है नहीं अवेलेबल है। जो स्टेट ऑफ ट्रेनिंग है जो स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर है अभी जो हाल में जो हादसा हुआ था उसमें पेट्रोलिंग के लिए चार दिन से उसी रास्ते पे जा रहे थे लोग। ये तो सुसाइडल है।
जी।
ये तो फौज के सिखलाई के टोटली अपोजिट है। आप हम लोगों को तो ये भी सिखलाया जाता है कि जब पेट्रोलिंग के लिए जाते हो रूट इन और रूट आउट अलग होना चाहिए। सेम रूट नहीं हो सकता। तो इस तरह का जो ट्रेनिंग में जो डेफिशिएंसी है इक्विपमेंट प्रोफाइल में जो डेफिशिएंसी है ये ये घातक साबित हो रहा है। दूसरी बात मैं कहना तो कहीं ना कहीं तो ये नक्सल नक्सल्स जो है छुपे हुए हैं। आप सैटेलाइट के माध्यम से फोलियोज पेनिट्रेटिंग राडार के माध्यम से आप इनका एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट्स लीजिए और उसको ड्रोन्स के माध्यम से आर्म्ड हेलीकॉप्टर के माध्यम से डिस्ट्रॉय कीजिए। 400 500 आदमी एक झटके में उड़ाइए इनके होश ठिकाने आ जाएंगे। ये तो महीनों का खेल है ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। लेकिन कहीं ना कहीं हमको लगता है कि इच्छा शक्ति का की कमी थी जिसके वजह से ये नाजायज फायदा उठाते रहे हैं। और कहीं हो सकता है कि कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट हो जो इस सिस्टम को चलने देना चाहते हैं ये भी कारण हो सकता है। मैं ज्यादा इस पर टिप्पणी नहीं करना पसंद करूंगा but overall multi prong strategy इस्तेमाल करने की जरूरत है ताकि ये विष सदा के लिए खत्म हो।
ठीक।